डॉक्टर शलभ बंसल, रेडियोलॉजिस्ट, जो 20 वर्षों से हेल्थ केयर में एक सुप्रसिद्ध नाम है, जिन्हें देश व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजिंग करने का अनुभव प्राप्त है और अपने इसी अनुभव और एक्सपर्टीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आए हैं एक state of the art diagnostic centre. बड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन्न अत्यधिक शोर से होने वाली दिक्कतों जैसे क्लॉस्ट्रोफोबिया व एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए हमने एक hi tech audio visual MRI system लगाया है। Tesla imaging and diagnostic centre.
नमस्कार, मैं जिया और आप देख रहे हैं First Byte TV. अधिवक्ता डॉक्टर अंजली गर्ग के 3 हत्यारों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार लोगों में शालू बेकरी का मालिक यशपाल भी शामिल है। पुलिस का दावा है कि अंजली गर्ग की हत्या की साजिश सुरेश भाटी ने यशपाल व नीरज शर्मा के साथ मिलकर रची थी। यशपाल व सुरेश भाटी का मकान के कब्जे को लेकर अंजलि से विवाद चल रहा था। इनके खिलाफ अंजलि ने संगीन धाराओं में मुकदमे भी दर्ज कराए थे। नीरज शर्मा ने भाड़े के शूटरों से सनसनीखेज हत्याकांड को अंजाम दिलाया है। शूटरों को हत्यारों का इंतजाम गोल्डी उर्फ सागर ने कराया था। अंजलि को मौत के घाट उतारने वाले शूटरों की पहचान रोहित उर्फ काकुल व अनुज उर्फ मनिहार के रूप में की गई है। पुलिस ने जिन 3 लोगों को गिरफ्तार किया है उनमें प्रेम विहार माधवपुरम निवासी यशपाल, हाफिजाबाद नेवला थाना टीपी नगर व मोहल्ला लिसाड़ी रेलवे लाइन के पास निवासी अनुज शामिल हैं, जबकि सुरेश भाटी, गोल्डी उर्फ सागर व रोहित उर्फ काकुल अभी पुलिस की पकड़ से बाहर बताए गए हैं। नीरज सरस्वती लोक से सटी प्रतीप विहार कॉलोनी में रहता है। उसकी पत्नी श्वेता कॉलोनी में ही ब्यूटी पार्लर व बुटीक संचालित करती हैं। इस बारे में एसपी सिटी पीयूष सिंह ने यह जानकारी दी।
थाना टीपी नगर क्षेत्र अंतर्गत न्यू मेवला मोहल्ले में 7 तारीख की सुबह 6 बजे अंजली गर्ग नाम की एक महिला की उसके घर के दरवाजे पे स्कूटी सवार दो व्यक्तियों के द्वारा गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। ये घटना पुलिस के लिए एक चुनौती थी। इसके लिए डेडिकेटेड टीमों का गठन किया गया, सर्विलांस टीमों की मदद ली गई। लगभग 48 घंटे के लगातार प्रयास के बाद इस घटना में शामिल रहे तीन व्यक्तियों को, तीन अभियुक्तों को हम लोगों ने गिरफ्तार किया गया है। इनके नाम अनुज हैं, जो कि हत्या करने की घटना में शामिल था। दूसरे का नाम यशपाल है और नीरज हैं, जो कि मुख्य साजिशकर्ता थे। पूछताछ में जो निकल के आया है फैक्ट वो ये है कि एक मकान है जिसके कब्जे को लेके यशपाल और सुरेश भाटी का अंजलि के साथ विवाद चल रहा था। अंजलि के द्वारा इन लोगों के खिलाफ कई अभियोग पंजीकृत कराए गए थे।
इन मुकदमों में लगातार पैरवी से परेशान होकर इन लोगों के द्वारा अंजलि की हत्या करने की योजना बनाई गई। कुल 2 लाख रुपए में डील तय हुई थी और इस हत्याकांड को एग्जीक्यूट करने की जिम्मेदारी नीरज शर्मा को दी गई थी। नीरज के द्वारा किराए के 2 शूटर हायर किए गए थे, जिनके द्वारा 7 तारीख की सुबह यह घटना कारित की गई है। इसके अलावा इस पूरे हत्याकांड में 3 और अभियुक्त हैं जिनको अभी गिरफ्तार किया जाना शेष है। हमारी टीमें इस पर लगी हुई हैं। टीम के द्वारा लगातार प्रयास करके इन 3 अभियुक्तों की गिरफ्तारी की गई है। इस पूरे घटनाक्रम के अनावरण के दृष्टिगत और गिरफ्तारी को लेकर आईजी रेंज मेरठ महोदय के द्वारा टीम के उत्साहवर्धन के लिए 50,000 रुपये नगद पुरस्कार की भी घोषणा की गई है। शेष अभियुक्तों की हम लोग शीघ्र ही गिरफ्तारी। एफआईआर में पति और ससुर को बाइश्तवान नामजद किया गया था, लेकिन इस पूरी विवेचना में अब तक इनकी कोई भूमिका नहीं पाई गई है। जो 2 लाख रुपए की रकम तय हुई थी उसमें से 1 लाख रुपए यशपाल को देने थे और 1 लाख रुपए सुरेश भाटी को देने थे, जिसमें से 50,000 रुपये लगभग 1 महीने पहले उपलब्ध कराए जा चुके थे और 50,000 रुपये घटना के बाद भी दिए जा चुके थे। 1 लाख रुपए अभी बाकी थे। ये प्लानिंग पहले मई की शुरुआत में की गई थी, लेकिन उस समय नगर निकाय चुनाव होने के कारण इसको टाल दिया गया था। इस पूरे हत्याकांड में ससुर पवन और इसके पति नितिन की कोई भूमिका नहीं पाई गई है। नीरज के विरुद्ध अंजलि ने 2-3 मुकदमे पहले पंजीकृत करा रखे हैं फेसबुक वॉल पे कमेंट करने को लेकर, जो कि वर्तमान में कोर्ट में ट्रायल पर चल रहे हैं, जिसमें अंजलि समझौते के लिए तैयार नहीं हो रही थी। इस कारण नीरज की भी उससे एक अलग दुश्मनी चल रही थी। क्योंकि तीनों की एक कॉमन हम एनिमी मान सकते हैं अंजलि थी, इसलिए ये एक साथ आए थे।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए First Byte TV और हाँ, अपने इस चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना व बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नमस्कार।